जय माता दी। ये एक जातक की कुंडली है जिनका जन्म 21 सात उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ है। समय है प्रातःकाल तीन बज के सात मिनट, स्थान है लखनऊ। अब इनकी परेशानी ये है कि ये कंस्ट्रक्शन बिजनेस में है और इस समय व्यापार में हानि हो रही है, या यूँ कहें व्यापार ठीक से नहीं चल रहा है। हमने इस जातक की कुंडली का अध्ययन किया, डिटेल में अध्ययन किया और हमने पाया कि इसके पीछे एक मूल तत्व कारण है, वो है गुरु की महादशा। खैर, आइए हम इस कुंडली का विवेचन करते हैं। सबसे पहला प्रश्न था कि गुरु तो यहाँ पे उच्च के है, तब भी गुरु की महादशा इन जातक के लिए परेशानी क्यों क्रिएट कर रही है। जिन लोगों ने अभी तक कुंडली देखना नहीं सीखा होगा, उनसे अनुरोध है कि हमारे इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाए और प्लेलिस्ट में कुंडली सीखे करके एक प्लेलिस्ट बनाया हुआ जिसके अंदर नौ वीडियोस है। उसमें आप स्टेप बाय स्टेप सब सीख जाएँगे कि कुंडली कैसे देखा जाता है, कौन-कौन से तत्वों पे ध्यान दिया जाता है, बारह भावों का क्या महत्व है, राशियों का क्या महत्व है, उसके बाद दृष्टि भाव क्या होते हैं, अस्त कैसे होते हैं और इनके क्या-क्या उपाय करना चाहिए, स्टेप बाय स्टेप सब दिया गया है। अब हम इस कुंडली की बात करते हैं। ये मिथुन लग्न की कुंडली है। मिथुन लग्न इसलिए कि नीचे भी हमने आपको दिखाया हुआ है कि तीन नंबर के नीचे मिथुन लग्न और उनके स्वामी बुध देवता है। लग्नेश यहाँ पे देखेंगे तीन नंबर से स्टार्ट होता है, जहाँ पे बुध देवता स्वतः विराजमान है। लग्नेश का स्वतः की राशि में विराजमान होना एक प्रकार से एक राजयोग कारक है, अर्थात ऐसे व्यक्ति का स्वास्थ्य अच्छा रहता है और उन्हें कभी धन की कमी नहीं होती, चाहे कुछ भी हो जाए। बुध जो कि इस कुंडली में लग्नेश है, साथ ही साथ सुखेश है, सुख के भी कारक है, और वे 19 डिग्री पे लग्न में बैठे हुए हैं। ये बहुत अच्छी चीज़ है। हालाँकि इनका जो लग्न है लगभग दो डिग्री के कारण एकदम कमज़ोर है, मान सकते हैं, लेकिन लग्नेश की परिस्थिति पॉजिटिव होना बहुत अच्छी चीज़ है। जब हमने इस कुंडली को आगे देखना चालू किया, हमने पाया कि इनके धनेश है चंद्र देवता, जो कि पत्नी साझेदार व्यापार अर्थात सप्तम भाव में बैठे हुए हैं और धनु राशि में। धनु राशि में चंद्र का बैठना शुभ होता है, अर्थात व्यक्ति को धन लाभ व्यापार से मिलेगा, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन धनु में चंद्र होते हुए भी चंद्र और गुरु का राशि परिवर्तन होने के बावजूद अगर व्यक्ति को धन लाभ नहीं हो रहा है इस समय, तो ये एक क्वेश्चन मार्क आया। सबसे पहले हम जातक से पूछेंगे कि आपने जो पन्ना पहना है पन्ना डायमंड जो पहना हुआ है, वो आपने कितने साल हो गए? अगर आपने अभी हाल ही में पहना, साल दो साल में तो ठीक है, लेकिन अगर वो तीन से चार साल या उससे अधिक समय हुआ है तो आपको बदलना होगा। डायमंड तो नहीं कहेंगे, लेकिन पन्ना आपको बदलना होगा, क्योंकि क्या होता है कि इन रत्नों की भी एक भूमिका होती है, एक समय के बाद इनका असर कम हो जाता है। पन्ना आपको लाभदायक होगा, इसमें कोई शक नहीं है। अब चंद्र का सप्तम भाव में बैठना बहुत अच्छी चीज़ है, व्यापार को लाभ मिलेगा। और धनेश में, धन भाव में बृहस्पति का बैठना, ये भी अच्छी चीज़ है, ये भी धन का कारक है। और इस समय आपकी बृहस्पति की महादशा भी चल रही है। अब एक प्रश्न और उठता है, क्या आप मांसाहार करते हैं, नॉनवेज खाते हैं? अगर नहीं तो ठीक, अगर खाते हैं तो आप कम कर दीजिए या छोड़ दे तो अति उत्तम रहेगा, क्योंकि बृहस्पति और शनि दो ऐसे ग्रह है जो अगर आपको सूट कर जाए, हेल्प कर दे, तो आपको राजा बना देंगे। लेकिन अगर वो सूट करते भी हो और आपसे कोई विकर्म हो जाए, जैसे आपने किसी को ठग लिया, किसी का पैसा ले लिया, या आप मांसाहार या व्यसन बहुत करते हैं, तो ये धीरे धीरे नकारात्मक प्रभाव देने लगते हैं, फिर ये सूट नहीं करेंगे, नुकसान ही देंगे। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि आपका बृहस्पति उच्च का होकर बैठा, ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। अब आप कहेंगे कि हमने दिखाया हुआ चंद्र मारक है और वो सप्तम भाव में बैठा हुआ है। बिल्कुल चंद्र मारक है, लेकिन वो परिस्थिति कब निर्माण होगी? जब चंद्र की अंतर्दशा या महादशा होगी। उस समय चंद्र अपनी भूमिका निभाएगा, लेकिन मारक होने के बावजूद राशि परिवर्तन होने के कारण द्वितीयेश और सप्तमेश की राशि परिवर्तन यहाँ पे योग कारक होगी, तो हम मारक का इफेक्ट कम मानेंगे यहाँ पे। अब हम जब तृतीय भाव में जाएंगे, जहाँ पे पाँच नंबर लिखा हुआ है, उनके स्वामी सूर्य देवता है और वो कहाँ विराजमान है? सूर्य देवता द्वितीय भाव में बैठे हुए हैं, अर्थात धन के भाव में। ये भी बहुत योग कारक है। तो ये परिस्थितियां आपके जीवन में धन का अभाव होना ही नहीं चाहिए। अगर आपका date of birth, time of birth, place of birth सही है तो आपके पास धन की कमी नहीं होनी चाहिए, इसको हम मान नहीं सकते। हाँ, लेकिन अगर बृहस्पति की दशा आपको तकलीफदायक हो रही है तो आपको अपने स्वभाव में परिवर्तन करने की आवश्यकता है। वो इसलिए क्योंकि बृहस्पति नुकसान तब करेंगे अगर आपसे कुछ विकर्म हो।
शनि और बृहस्पति की यही खासियत है। आप बड़ों का आदर करें, माता का, खास करके अपनी माता और पिता का आदर करें, और आपकी गलती ना भी हो तब भी आप बड़ों से कभी अनादर से बात ना करें। इस बात का आप ध्यान रखें। उनका आशीष, गुरुजनों का आशीष आपके लिए लाभकारी होगा। हम आपको सलाह देंगे आप डेली शिव मंदिर आपके आसपास में होगा, वहाँ डेली आप जाए, इससे आपको पॉजिटिव रिजल्ट आएगा। बृहस्पति अर्थात ज्ञान का कारक, धर्म का कारक, कर्म का कारक। अब हम आगे बढ़ते हैं। बुध यहाँ पे बहुत ही अच्छी पोजीशन में है, शुक्र भी अच्छी पोजीशन में बैठे हुए, पराक्रम भाव में बैठे हुए हैं, इसमें कोई शक नहीं है। केतु आपके विद्या संतान के भाव में बैठे हैं, जो कि आय और लाभ को देखते हैं, उनके साथ मंगल है, अर्थात यह एक अंगारक दोष लाता है। आपको गुस्सा अवश्य आता होगा, क्रोध आता होगा, और उसका कारण है मंगल केतु की युति। आपका ऋण भाव या शत्रु भाव लगभग मुक्त है, लेकिन बृहस्पति की महादशा में बृहस्पति की दृष्टि आपके रोग भाव में पड़ रही है और एक दृष्टि पड़ रही है पिता कम व्यापार के भाव में, जो कि उनकी खुद की राशि है। तो ये कारण है कि आपके हो सकता है कुछ कर्म या कुछ गलतियां आपसे हो जरूर रही है, यही कारण है कि बृहस्पति आपको तकलीफ दे रहे हैं। आप जीवन शैली में थोड़ा परिवर्तन करेंगे, थोड़ा सा पूजा पाठ बढ़ाएंगे, आपको रिजल्ट तुरंत पॉजिटिव हो जाएगा, इसमें कोई शक नहीं है। दूसरी चीज़, आप कंस्ट्रक्शन बिजनेस करते हैं तो यहाँ पे मंगल की भूमिका बहुत ही अहम हो जाती है। मंगल यहाँ पे लाभ के कारक है और दूसरा रोग शत्रु ऋण के कारक है, लेकिन यहाँ पे मंगल शुभ होंगे। वो पंचमेश होके बैठे हैं विद्या संतान के वहाँ, लेकिन वहाँ से उनकी डायरेक्ट दृष्टि पड़ रही आय और लाभ पे, तो मंगल आपके लिए बहुत ही अच्छे होने चाहिए। इनफैक्ट मैं ये कहूँ कि आप कंस्ट्रक्शन बिजनेस में करोड़ों अरबों रुपए कमा लें तो मुझे आश्चर्य बिल्कुल नहीं होगा। बस आपकी समय आने की देरी, ये आप यकीन मानिए। हम जब इस कुंडली में आगे विवेचना कर, करें तो हमने ये पाया कि शनिदेव इस कुंडली में, क्योंकि मिथुन राशि है, वे स्थान लेते हैं अष्टम भाव और नवम भाव का। वो भाग्य के भी कारक है और अष्टम के भी कारक है, लेकिन वो बैठे हैं दशम भाव में। हालांकि भाव चलित में वे नवम भाव में जा रहे हैं। और शनि की जो डिग्री है वो है 19 डिग्री, राहु की डिग्री 9 है, दोनों में मात्र 20 डिग्री का अंतर है। तो शनि और राहु मिला करके कहीं ना कहीं एक ऐसा योग बनाते हैं जो कि नकारात्मक योग है। लेकिन ये तब जब शनि की कभी महादशा हो, उस समय आपको ध्यान देने की आवश्यकता है, जो कि 2026 अक्टूबर 2026 के बाद आएगा। उस समय आप शनि की पूजा करेंगे, वो बेहतर होगा।
तो इस समय सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो लगी वो लगी आपके लिए बृहस्पति और मंगल। इन दोनों की पूजा से ही आप आसानी से अपने कंस्ट्रक्शन बिजनेस को ऊपर लेके जा सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। अच्छा, नीलम आपको धारण करना है नहीं करना है ये उस पोजीशन पर डिपेंड करेगी जब आपकी शनि की महादशा आएगी, लेकिन तब भी ध्यान देना कि नीलम धारण करने के पहले एक बार आपको नीलम ट्राई करना होगा। ऐसा नहीं कि किसी ने कह दिया आप नीलम धारण कर लेंगे, क्योंकि नीलम एक ऐसा रत्न है जो अगर सूट नहीं किया तो तकलीफ दे जाता है। तो नीलम धारण करने के पहले आप उसे पहले तकिए के नीचे रख के पूजा पाठ करके पंद्रह दिन तक आजमाएंगे, उसके बाद ही धारण करेंगे भविष्य में अगर आप किसी ने कहा भी नीलम धारण करना है तो। अब इसमें एक ऑप्शन और है कि मैं कहूँ आपको पुखराज धारण कर लिया जाए, लेकिन बृहस्पति वैसे ही उच्च के होके बैठे हुए हैं और केंद्र के दो घरों के स्वामी भी है, उसके बावजूद अगर वह सूट नहीं कर रहे तो मुझे नहीं लगता कि पुखराज से कोई मतलब होगा। इसका मतलब आपको अपने कर्मों पे ध्यान देने की आवश्यकता है। आप बृहस्पति का उपवास करें। हमने देखा है बृहस्पति जिनको सूट नहीं होते बहुत तकलीफ देते हैं, मैं समझ सकता हूँ वो चीज़, और आपके धन भाव में बैठे हुए हैं, तो आप तुरंत बृहस्पति का उपवास आरंभ कर दें। फास्टिंग का मतलब यह है कि आप दिन में कुछ नहीं खाएंगे, एक आध फल खा सकते हैं और सीधा रात को भोजन करना है, वो भी हल्का भोजन, घर का भोजन, लाइट। उसके साथ साथ आप बृहस्पति के लिए विष्णु सहस्त्रनाम के लगातार इकतालीस दिन पाठ कर सकते हैं पूरी तरह से ब्रह्मचर्य के साथ। अगर आप ये कर सकते हैं तो अति उत्तम रहेगा। भगवान विष्णु की पूजा करके आप घर में घी का दीपक या तिल के तेल का दीपक जला करके इसका पाठ करना है प्रातःकाल रोज, लेकिन समय निश्चित होना चाहिए, स्थान निश्चित होना चाहिए और संकल्प लेके करें। पहले दिन ही संकल्प ले कि मैं विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ अपने व्यापार के लिए करने जा रहा हूँ, हे विष्णु महाराज मेरी सहायता करें, हे बृहस्पति महाराज मेरी सहायता करें। तो उसके बाद आप उसका पाठ करें और रोज उन्हें भोग चढ़ाए, जो भी भोग चढ़ाए प्रसाद के रूप में सपरिवार उसे ग्रहण करे। यह कार्य आपको रोज करना है, लगातार इकतालीस दिन स्टार्ट करना है किसी भी शुभ घड़ी में, प्रातःकाल थर्सडे के दिन अर्थात गुरुवार के दिन। लेकिन वेजिटेरियन डाइट स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। दूसरा है, अगर आपने रुद्राक्ष धारण नहीं किया तो आप पांच मुखी रुद्राक्ष धारण करते हैं तब भी आपको बृहस्पति से लाभ होगा। ये हमने खुद आजमाया हुआ है, क्योंकि बृहस्पति के लिए पांच मुखी रुद्राक्ष बहुत ही बेस्ट काम करता है। लेकिन ओरिजिनल रुद्राक्ष होना चाहिए, डुप्लीकेट रुद्राक्ष ना हो, इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि मार्केट में कई लोग डुप्लीकेट रुद्राक्ष बेचते हैं, पांचमुखी रुद्राक्ष। और रोज शिव मंदिर जाए नियमतः, प्रातःकाल उठे, स्नान किया, पूजा की, शिव मंदिर जाओ, इससे आपकी बृहस्पति कंट्रोल होगी।
पीले कपड़े पहने, पीले वस्त्र, पीली चीज़ों का ग्रहण करें, जैसे कि संतरा या मौसम्बी। आप प्रातःकाल संतरा या मौसम्बी का भी नाश्ता या ब्रेकफास्ट में आप यूज़ कर सकते हैं। केला मत खाइए। केला ऐसा है कि हम जब बृहस्पति की बात करते हैं तो उनके लिए केला ही शुभ माना जाता है। और अक्सर अगर बृहस्पति का उपवास करते हैं तो हम ये सलाह देंगे कि आप केला जो फल है उसका परित्याग कर दें, खास करके बृहस्पति की दशा तक मत खाए आप उसे। आप मंदिर में अर्पित जरूर करें। जो कुछ केले के पेड़ में अगर आप जल छोड़ते हैं तो वो अति उत्तम रहेगा, डेली अर्ली मॉर्निंग स्नान करने के बाद। और बृहस्पति का उपवास मंगल के लिए, क्योंकि मंगल आपके लिए कारक होगा, आप रोज हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं और मंगलवार मंगलवार आप मंगल हनुमान जी के मंदिर में दर्शन कर सकते हैं। जब मंत्र जाप की बात करें तो आप प्रातःकाल उठने के बाद ओम ब्रह्म बृहस्पति नमः की एक माला और मंगल देवता के लिए ओम अंगारकाय नमः या फिर हनुमान चालीसा, ये डेली करें आप, दोनों एक एक माला करके उसके बाद अपने काम को निकले, प्रार्थना करें कि हे प्रभु मेरी सहायता करें। एक काम आप और कर सकते हैं, आप एक सुपारी लें, सुपारी में दो लौंग और थोड़ी सी पीली सरसों और पीले कपड़े में उसको बांध करके अपने पूजन के स्थान पे रख दे। बृहस्पति देवता को प्रणाम करें और जब आप विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करेंगे तो हर दिन वो शक्ति, मतलब आपका जाप होने के बाद उसको दृष्टि दे, उसको दीपक वगैरह जला करके, अगरबत्ती वगैरह जला के उसकी पूजा करें, उसको वापस उसी मंदिर में रख दे। इकतालीस दिन होने के बाद आप उस पोटली को अपने पास हमेशा सदा रखेंगे। बस शुद्ध अवस्था में वो जो छोटी सी पोटली बनाएंगे ना आप पीले कपड़े में, और उसके अंदर जो भी सामग्री होगी बहुत ही शुद्ध होगी। हर दिन आप जब भी ओम ब्रह्म बृहस्पति नमः का मंत्र का जाप करेंगे, उसके बाद उसको आप फूक मारना है और प्रणाम करता है करना है अगरबत्ती को दिखा के कि हे प्रभु मेरी सहायता करें। पांचमुखी रुद्राक्ष जैसे मैंने आपको बताया, लेकिन वो रुद्राक्ष तभी धारण करना है अगर आप वेजिटेरियन डाइट फॉलो करते हैं, वरना मत करना, नुकसान दे जाएगा। क्योंकि बृहस्पति की खासियत है, बृहस्पति और शनि ये दो ग्रह ऐसे हैं कि ये स्टार्ट धीरे करते हैं, लेकिन जब भी करेंगे आपको पुश देंगे। लेकिन अगर ये इन्होंने आपको गलत पाया तो योग कारक होने के बावजूद भी नुकसान दे जाते हैं। ये कई बार हमने ऑब्जर्व किया हुआ है। शनि का उपाय आपको केवल शनि की दशा में करना होगा। उस समय शनि मंदिर, शनि की पूजा या आप किसी योग्य पंडित द्वारा शनि का उपाय भी करा सकते हैं। अभी आपकी अंतर्दशा सूर्य की चल रही है, जो कि योग कारक है। खुद सोचिए कि गुरु और शनि, गुरु और सूर्य दोनों की महादशा अंतर्दशा चल रही है, जो कि धन भाव में बैठे हुए हैं।
इसके बावजूद भी अगर नुकसान है तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि पिता का व्यापार और बिजनेस के जो कारक है वो वहाँ होते हुए भी आपको धन की कमी नहीं होनी चाहिए। बिजनेस आपका ग्रो होना ही चाहिए। जो मैंने प्रश्न पूछे आप इनका जवाब कमेंट में अवश्य दीजिएगा। हो सकता है अनजाने में बिजनेस में या फिर किसी भी रूप में आपसे बड़ों से किसी से कोई गलती से कुछ लड़ाई झगड़ा कुछ हुआ हो, क्योंकि ये सब चीज़ें यहाँ पे बहुत कार्य करती है। और उसके बावजूद मैं यही कहूँगा कि अभी सूर्य की दशा के बाद 2023 जून के बाद आपकी चंद्र की महादशा अंतर्दशा शुरू होगी। चंद्र मंगल राहु ये आपके लिए लाभकारी ही होगा, ये आपको नुकसान बिल्कुल नहीं देगा। तो मुझे दिखता है कि आने वाले टाइम में आपको धन लाभ निश्चित होना है और सूर्य भी आपको ऐसे धन लाभ देना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं। इससे आपका इस समय पराक्रम काफ़ी बड़ा होगा, आप काफ़ी कोशिश कर रहे होंगे, एफर्ट्स बढ़े होंगे, इसमें कोई शक नहीं है। मोटा मोटा कहूँ तो आपकी कुंडली बड़ी प्यारी है, बहुत अच्छी है और भविष्य में बहुत ही योग कारक कुंडली है। लेकिन हाँ, थोड़ा आपको ध्यान देने की आवश्यकता है, थोड़ा पूजा पाठ करें और सत्य की राह पे चले। बृहस्पति और शनि की दशा केवल सत्य के लिए है। अगर आप सत्य की राह पे चलते हैं, सबका भला कल्याण करने के उद्देश्य से कार्य करते हैं, तो ये दशा आपको कारक भी बनाएंगे, अच्छा व्यक्ति बनाएंगे और आपको सफलता भी देंगे। कई बार क्या होता है कि कुछ जन्मों के पाप कर्म और कुछ ऐसे ग्रह बाधा होती जो तकलीफ देती है। आपकी कुंडली मुझे वैसा कुछ नज़र नहीं आया, क्योंकि अगर राहु की दशा होती, राहु की अंतर्दशा होती या केतु की होती, तब भी हम समझते कि भाई इनकी दृष्टि पड़ रही है। लेकिन राहु की दृष्टि भी केवल और केवल आपके सप्तम भाव में पड़ती, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। आप एक तर्क लेंगे कि चंद्र यहाँ पे मारक है और वो सप्तम भाव में बैठा हुआ है, लेकिन अगर ऐसी कंडीशन है तो आपके पति पत्नी के बीच में बिल्कुल अनबन होनी चाहिए। लेकिन बृहस्पति यहाँ पे उच्च का होके बैठा है तो बृहस्पति यहाँ पे ज़्यादा योग कारक होगा, तो ये नुकसान कम पहुँचाएगा। In fact damage will be very temporary, not much. तो आप ये उपाय कीजिए। येलो कलर आपके लिए बेहतर रहेगा। आप पीला कपड़ा पहन के आप कार्य के लिए निकलिए। अच्छा, एक चीज़ और, प्रातःकाल आप पूजा के बाद, पूजा करने के बाद हल्दी का एक टीका अपने माथे पे या हाथ में या गले में कहीं भी लगा के निकलिए, बृहस्पति के मंत्र के जाप के बाद। ये आपके लिए शुभ होगा। जय माता दी।